नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है संजय विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं Agri Mantra changing the way of thinking. इस वीडियो में हम बात करेंगे UPPSC agriculture Pre-Exam के लिए टॉप 20 क्वेश्चंस का, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। साथ ही ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में रहेगी, तो वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहें। साथ ही इस वीडियो की लिंक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते चलें। तो चलिए इस सेशन को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं क्या है इस वीडियो में कुछ खास। तो यहाँ पे हम टॉप 20 यानी कि 20 महत्वपूर्ण प्रश्न का डिस्कशन करेंगे, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगे। साथ ही वीडियो के आखिरी में क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में भी हम चर्चा करेंगे, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी महत्वपूर्ण रहेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, American Society of Agronomy was establish in the year of, यानी कि यहाँ पे बात अगर हम हिंदी में करें तो पूछ रहा है कि अमेरिकन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी की स्थापना किस वर्ष में हुई थी। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस प्रश्न का जो आंसर है वो है 1907। याद रखिएगा, अमेरिकन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी जो इस्टेब्लिश हुई थी वो 1907 में इस्टेब्लिश हुई थी। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। Binga is the name of shifting agriculture in, यानी कि बिनगा एक प्रकार की स्थानांतरण कृषि है जो खालिस्तान में होती है। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो आंसर है उड़ीसा। यानी कि बिनगा एक शिफ्टिंग कल्टीवेशन या शिफ्टिंग एग्रीकल्चर है जो कि उड़ीसा में होता है। ठीक है, याद रखिएगा, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। और आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे, first hybrid variety of tobacco, यानी कि तंबाकू की प्रथम संकर किस्म है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी और इसका जो आंसर है वो है जी टी एच वन, यानी कि जो टोबैको की फर्स्ट हाइब्रिड वेराइटी है वो है जी टी एच वन। इसको याद रखिएगा। याद रखने के लिए ऐसे भी याद रख सकते हैं कि बीच में टी आ रहा है, जी टी एच, यानी ये टोबैको की वेराइटी है फर्स्ट हाइब्रिड। और इससे रिलेटेड 2-3 पॉइंट और जान लीजिए जिनसे क्वेश्चन पूछता है। अगर वो आपसे ज्वार की यानी सोरघम की पहली हाइब्रिड पूछे तो वो होती है C H S, C S H one. ठीक है, ये आपकी ज्वार की या सोरगम की फर्स्ट हाइब्रिड हो गई। और अगर वो बाजरा का पूछता है तो बाजरा की होती है एच बी वन, बाजरा की होती है एच बी वन। ठीक है, और कॉटन की पूछे first commercial hybrid variety of cotton तो वो होती है एच फोर। ये इंपॉर्टेंट वेराइटी हैं जो कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो इनको आप याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर है B, G T H one.
फिर अब आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की, optimum temperature for sugar cane growth should be, यानी गन्ना की बढ़वार के लिए उपयुक्त तापक्रम होना चाहिए। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है 27 से 38 डिग्री सेल्सियस, याद रखिएगा इसको। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, which of the following is not sedimentary rock, यानी कि निम्न में से कौन सा अवसादी चट्टान या अवसादी सेल नहीं है, ठीक है। और इसका जो सही आंसर है वो है मार्बल, यानी कि शेल, लाइमस्टोन और डोलोमाइट ये सब सेडिमेंट्री रॉक के एग्जाम्पल हैं, जबकि जो मार्बल है वो इनका एग्जाम्पल नहीं है। मार्बल जो है मेटामॉर्फिक रॉक्स के अंतर्गत आता है, तो यहाँ पे नॉट पूछा था, हमारा आंसर हो जाएगा मार्बल। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे, Ufra disease mainly occur in which crop, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इस प्रश्न का जो आंसर है वो है राइस, यानी कि उफरा रोग किस फसल में मुख्यतः लगता है, तो ये आपका धान और राइस में ये लगता है, ठीक है, धान यानी राइस में ये लगता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, welfare definition of economics was given by, यानी अर्थशास्त्र की कल्याण परिभाषा किसने दी। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस प्रश्न का जो आंसर है वो है अल्फ्रेड मार्शल, यानी कि वेलफेयर की जो डेफिनेशन दी थी वो अल्फ्रेड मार्शल जी ने दी थी। अगर वो आपसे पूछता वेल्थ की डेफिनेशन, यानी कि वेल्थ डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स वो किसके द्वारा दी गई थी, तो वो दी गई थी एडम्स स्मिथ द्वारा, ठीक है, इनके द्वारा दी गई थी वेल्थ की, वेल्थ की और वेलफेयर की दी है अल्फ्रेड मार्शल ने। तो याद रखिएगा दोनों क्वेश्चन, दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, ratio of cotton and pigeon pea in intercropping system is, यानी अंतर फसल प्रणाली में कपास और अरहर का अनुपात होता है। ये भी अच्छा प्रश्न है और इस प्रश्न का जो आंसर है वो है छः अनुपात एक, इसको भी आप याद रखिएगा। फिर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, which implement is not use for harrowing, यानी कि कौन सा यंत्र बखरनी के लिए उपयोग में नहीं आता या नहीं होता। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा प्लाऊ, यानी कि cultivator, blade harrow, disc harrow, इनका उपयोग बखरने के प्रयोग में किया जाता है, खेत में मिट्टी को भुरभुरी बनाने के लिए करते हैं इनका उपयोग, जबकि प्लाऊ का जो उपयोग होता है वो गहरी जुताई के लिए इनका उपयोग होता है। तो समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस पे, seed act was passed in the year, यानी कि बीज अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और कई सारे एग्जाम में ये पूछा भी गया है।
तो इसका सही आंसर होगा 1966। याद रखिएगा सीड एक्ट जो है 1966 में आया था। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11, the capacity of soil to resist appreciable change in pH value is called. यानी अगर हिंदी में बात करें तो मृदा का पीएच मान के उल्लेखनीय परिवर्तन को सहन करने की क्षमता कहलाती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और इस प्रश्न का जो आंसर है वो है बफरिंग कैपेसिटी, यानी कि ये बफरिंग कैपेसिटी की ही डेफिनेशन ये पूछी गई थी। ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12, लीफलेस वेराइटी ऑफ पी, यानी कि मटर की पर्ण रहित प्रजाति है। आंसर है अपर्णा। इसको भी आप याद रखिएगा, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13, बलराम योजना इज रिलेटेड टू, यानी बलराम योजना किससे संबंधित है? ये भी अच्छा प्रश्न है और इस प्रश्न का जो सही आंसर है वो है प्रोवाइड क्रॉप लोन। ये जो योजना, ये जो योजना है ये प्रोवाइड क्रॉप लोन के लिए आई है, यानी कि क्रॉप लोन इसमें स्कीम है बलराम योजना। आगे हम बात करें क्वेश्चन नंबर 14, who is considered as father of plant pathology in India, यानी किसे भारत में पादप रोग विज्ञान का जनक माना जाता है? ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है और इस प्रश्न का जो सही आंसर है वो है ईजे बटलर, यानी ईजे बटलर जी को पादप रोग विज्ञान भारत में जनक माना जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15, heat transfer in solid body mainly occur through, यानी हिंदी में अगर बात करें तो ठोस वस्तु में ऊष्मा संचार मुख्यतः किससे होता है? ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो आंसर है वो है कंडक्शन। याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा प्रश्न है ये भी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16, viviparous seeds are reported in, यानी जरायुज बीज निम्न में पाए जाते हैं। तो इसका जो आंसर है वो है जैकफ्रूट। याद रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17, soil particle deposited by flowing water is called, यानी बहते हुए पानी द्वारा जमा किए गए मृदा के कण कहलाते हैं। काफ़ी अच्छा प्रश्न है। इसका जो आंसर है वो है एलुवियम। इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। अगर ट्रांसपोर्टेशन सोर्स ग्रेविटी है, ग्रेविटी के कारण अगर डिपॉजिट हो रहे हैं सॉइल पार्टिकल, तो उसको हम कहते हैं कोलोबियम, कोलोबियल, ठीक है, और कोलोबियल। और अगर वाटर के कारण हो रहे हैं तो उसको बोलते हैं एलुबियल या एलुबियम। और आइस के कारण होते हैं तो उसको बोलते हैं ग्लेशियल, ठीक है। अगर विंड के कारण हो रहे हैं तो इसमें दो आते हैं, एक होता है एओलिन और एक होता है लॉइस। एओलिन यानी सैंडी सॉइल के लिए कहा जाता है और लॉइस यानी सिल्ट सॉइल के लिए कहा जाता है। तो इन पॉइंट्स को याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और इस प्रश्न का जो सही आंसर है वो है एलोबियम। याद रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, I C R N A A R M यानी NAARM National Academy of Agricultural Research Management is located at, यानी कि राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी किस शहर में स्थित है? इसका जो सही आंसर है वो है हैदराबाद। याद रखिएगा, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस, optimum seed rate of sesame यानी तिल, यानी कि तिल की बुआई के लिए उपयुक्त बीज की मात्रा है। इसका जो आंसर है वो है पाँच के जी प्रति हेक्टेयर। याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। फिर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, which of the following is a correct method of lawn making, यानी कि निम्न में से कौन सा हरियाली बनाने का सबसे तेज तरीका है या हरियाली लगाने का सबसे तेज तरीका है? तो इसका जो आंसर है वो है टर्फिंग। याद रखिएगा, बहुत से स्टूडेंट टर्फिंग और टर्फ प्लास्टरिंग में कंफ्यूज हो जाते होंगे, तो अच्छे से याद रखिए, इसका जो आंसर है वो है टर्फिंग। फिर आगे चलते हैं, क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में हम बात करते हैं। उससे पहले पुराने वीडियो में एक प्रश्न आपसे पूछा गया था, उसका हम बात कर लेते हैं कि जीन शब्द किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था। तो उस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है जोहनसन। अब हम बात करते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में, यानी आज के प्रश्न के बारे में, जिसका जवाब आपको कमेंट में बताना है। तो क्वेश्चन है, pungency in chilli is due to, यानी कि मिर्ची में तीखापन का कारण है। ये चार ऑप्शन है, इनमें से कोई एक सही आंसर है जिसका जवाब आपको कमेंट में बताना है। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। पुरानी वीडियो की जो लिस्ट है चैनल के प्लेलिस्ट में जाके मिल जाएगी, आप वहां से जाके उनको देख सकते हैं पुरानी वीडियोस को। साथ ही अगर Agri Mantra चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही चाहें तो Agri Mantra के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।